अपराधिक मामले दर्ज है कोई कोड़पती है कोई अरबपती है और हिंदोस्तान की डेमोक्रेसी कहती है हम तो दो रुपए में लोकतंत्र को जीना सिखा सकते हैं कैसे आईए यह रिपोर्ट भी आपको दिखलाते हैं दो रुपए तिरासी पैसे जी सोचिये मत जड़ा ये देखें ये पासबुक है और पासबुक में ही दर्ज है दो रुपए तिरासी पैसे दर्सल ये पासबुक 36 गड़ के धमतरी के किसान नम्मु राम सहु की है धाई एकड़ में धान की फसल उगाई फसल सूख गई परबाद हो गई ऐसे में उम्मीद बनी फसल भीमा से रहत मिल जाएगी रहत मिल गई दो रुपए तिरासी पैसे की अब किसान नरुत्तम से भी मिल लीजिए इन्हें भी मुआवज़ा मिला है ये भागिशाली है इन्हें दो रुपए तिरासी पैसे नहीं सत्तर रुपए बाराँ पैसे मिले है मुबाइल पर बार-बार मैसेज देखते हैं नरुत्तम और सोचते हैं फसल भीमा कराया ही क्यों तो 36 गड़ के धमतरी से अलग बिलासपुर के इन किसानों से भी मिल लीजिए किसी को मुआवजे में एक रुपए एक सक पैसे मिले हैं तो किसी को एक रुपए एक्क्यानवे पैसे तो फसल भीमा का 36 गड़ में हाल ये है कि यहाँ पर हथेली में 54 उच्छाल दीजिए उससे भी कम फसल भीमा की रकम आती है तो ऐसे में हर मौके बे मौके पर मुख मंत्री रमन सिंग से लेकर प्रधान मंत्री नरिंडर मोधी तक जब ये दावा करते हैं तो कि फसल भीमा है तो किसान घबराए ना और जब फसल भीमा की रकम आती है तो किसान को दिल का दौरा ना पड़ जाए ये सोचने लगता है उसका परिवार है लेकिन इन सब सहीतर पहले बात तो प्रधान मंत्री की सुनते हुए चलिए और अब सोचना शुरू कीजिए इस दावे का मतलब क्या है क्या खुला मजाख हो रहा है धमतरी में 8,722 किसानों के बैंक खातों में मुआफजे की राशी जमा कराई गई लेकिन इनमें 2,000 से ज़्यादा किसान ऐसे जिने 2 रुपए से 5 रुपए के बीच मुआफजा मिला ज्यादातर किसानों को 15,000 से 50,000 रुपए के बीच नुकसान हुआ है तो मुआफजा क्या उंट के मुँ में जीरा किसान केहा है अब हम तो अदालत का दर्वाजा खट-खटाएंगे सवाल कई है फसल बीमा योजना फसल खराब होने की एस्तिती में किसानों की मदद करती है और मदद अगर इस रूप में आती है तो क्या ये कहा जाए नौकर शाही ने बीच में जिब भर ली या फिर ये कहा जाए कि करप्शन इस हद तक है कि फसल बीमा सफल ही ना हो इसलिए भरोसा तूटने लगा है तो सेंटर फर साइंस एन इंवारिमेंट की 2017 की अब रिपोर्ट देख लीजिए इस रिपोर्ट में 2017-18 में योजना के तहट आने वाले रखवे की कमी दर्ज की गई है यानि किसानों को फसल बीमा से भरोसा डिगने लगा है बैंक से करज लेते ही किसानों का प्रीमियम कट जाता है अलबता मुआवजा मिलता नहीं और उन्हें समझ नहीं आता गरवड़ी क्या हो गई या फिर राजनिती ही चलती है बोलते हैं कि आपका फसल खराब होगा ता आपको बीमा का पूरा रासी दिया जाएगा लेकिन आज तक किसी की सानों को नहीं मिला और अभी सुखा राहात के राम से बीमा मिला है तो किसी के एक रुपया किसी के दो रुपया बैंक के अधिकारी से और किसी वाग के अधिकारी से चल्चक की है हमने गड़बडी हुई है उसकी जाच करेंगे दरसल फसल बीमा योजना के मुआवजे समंदी नियम टिड़े भी है और नियमों की आड में बीमा कमपनिया उन गरीब किसानों को ठग लेती है जिने भरोसा होता है कि उनका मसीहा या तो रायपूर में बैठा है या फिर दिनली में पर मसीहा तो अधिकारी होते हैं जो कहीं बीमा कमपनियों में बैठे हैं या फिर कहीं बैंक में और इन मसीहा को कोई टोकता ना 36 गड़ के कटोरे में धान भरने वाला किसान आज फसल बीमा के नाम पर दो और चार रुपए का भुकतान लेने के लिए मजबूर है सरकार दावा करती है कि किसानों के आए को दोगुना करेगी लेकिन जब किसानों के हक की बात आती है तो उनके साथ बड़ा मजाक किया जाता है ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे